आज हम आपको विज्ञान के विशे में कुछ बातें बताएंगे हमारे हाथ में लप्री के दो टुक्रे हैं इनको देखने से ही पता चलता है कि एक टुक्रा छोटा है और एक टुक्रा बड़ा है इसी प्रकार यदि हम इन दो वस्तूओं को देखें तो हाथ में रखने से ये अंदाज हो जाएगा कि एक वस्तू हलकी है जो हमारे दाहने हाथ में है और दूसरी वस्तू जो हमारे बाए हाथ में है ये भारी है इससे ये अंदाजा लगाया तो जा सकता है लेकिन ये टुक्रा इससे कितना बड़ा है या ये चोटा टुक्रा बड़े चुक्रे से कितना चोटा है इसका सही-सही अंदाज लगाने के लिए हम मापन का कार करते हैं इसका कारण यह है कि हमारी जो ग्यानेंदिरियां हैं जिससे हम अनुभाव करते हैं उसकी एक सीमा है इसलिए सही सही माप के लिए हम मापन का प्रियोग करते हैं मापन करने से पहले हमें ये जानना जरूरी होगा कि मापन में हमें किस-किस चीज की आवश्यक्ता पड़ेगी जैसे मापन में हमें दो चीजों की आवश्यक्ता पड़ती है एक तो वहराश जिसका हमें मापन करना है और दूसरा इसका मात्रक यानि हमें किस इकाई में इसे नापना है जैसे अगर हम मालिया लंबाई नाप रहे हैं और हम ये लिख रहे हैं कि किसी वस्त की लंबाई बराबर साथ मीटर तो हमें ये पता है कि हम किस राश का मापन कर रहे हैं हम लंबाई का मापन कर रहे हैं और किस मात्रक में कर रहे हैं ये यहाँ पर हम मीटर में इसका मापन कर रहे हैं अब यहाँ पर ये आवश्यक हो जाता है कि जो हमारा मातरक है उसमें जो जिस राशिका हम मापन कर रहे हैं वो कितने गुना आ गई है यानि यहाँ पर हमें एक तीसरी चीज जो है इसके संख्यात्मक मान की भी अवश्यक्ता होती है यनी यहां पर जो 7 है वो हमारा संख्यात्मक मान होगा और तो मापन में हमने देखा कि हमें तीन चीजों की आवश्यक्ता पड़ेगी वह राशी जिसका हमें मापन करना है जैसे लंबाई मात्रक की जिसमें हमें उसको मापना है लंबाई को हम मीटर में नाब रहे हैं इसलिए ये मात्रक यहाँ पर मीटर हुआ और इसी प्रकार ये हम देख रहे हैं कि वो जो मात्रक हमने लिया है वो हमारी राशी में कितनी बार आया कितने गुना हो गया जैसे यहाँ पर साथ गुना है यानि हमारा जो मीटर स्केल होगा उसको अगर हम साथ बार नापें तो हमें इसकी पूरी लंबाई का ग्यान हो जाएगा यहाँ पर एक चीज और बताना जरूरी है कि राशियां जो हैं वो दो प्रकार की हैं कौन कौन सी यह राशियां भौतिक राशियां कहलाती हैं और यह दो प्रकार की हैं एक तो मूल राशी या स्वतंत राशी यह दो तरीके की हमने राशियां देखी इसमें एक पहली क्या है मूल राशी है या स्वतंत रे इनमें आपस में कोई संबंध परस्पर नहीं होता और दूसरी जो है वो वित्पन राशी होगी वित्पन राशी या जो राशी जो राशी स्वतंत नहीं है जैसे यहाँ पर हमने अभी देखा कि लंबाई एक ऐसी मूल राशी है जिसका किसी से कोई संबंध नहीं है लेकिन अगर हम छेत्रफल की बात करें उदाहरन के तौर पर तो छेत्रफल हमारा क्या हो जाएगा वित्पन राशी होगी अधा उदाहरन के तौर पर लंबाई मूल राशी हुई और छेत्रफल छेत्रफल ये वित्पन राशी हुई क्यों क्योंकि छेत्रफल जो है वो लंबाई गुने चोड़ाई होता है जिसमें दोनों का मापन लंबाई के ही मात्रक में किया जाता है जो की हमने यहां मीटर लिया था तो ये वित्पन राशी हो गए यानि ये इससे पैदा हो रही है मूल राशी से ये पैदा हो रही है अब हम ये जानने के लिए कि कौन कौन सी मूल राशीया है हमें भौतिक मूल राशीयों के बारे में ये जानना अतियावश्यक है क्योंकि सही मापन में हमें ये जानना होगा कि मूल राशीया कौन कौन सी है मूल राशियों में अच्छा चुकि ये मूल राशी है इसलिए इनका मापन भी मूल मातरक में होगा जिस मातरक में हम करेंगे उसको क्या कहेंगे मूल मातरक तो पूर में बहुत पहले जो हम लोग शुरू में जानते थे कि केवल तीन ही मूल राशियां थी कौन-कौन सी लंबाई जिसका मापन हम मीटर में करते थे मात्रा या भार इसको भार भी कह सकते है इसका मापन हम किलोग्राम में करते है और इसी प्रकार तीसरी मूल राशिती समय की जिसको हम सेकेंड में निकालते थे यानि पूर्व में जो हमारी मूल राशियां थी जिनको हम मूल मात्रग में नापते थे वो कौन कौन सी थी लंबाई भार किलोग्राम में लंबाई मीटर में और समय सेकेंड में और इस प्रकार इन राशियों को मापने के लिए जो प्रनालियां पहले प्रचलित थी वो तीन प्रकार की प्रनालियां थी पूर्व में प्रचलित प्रनालियां पूर में प्रचलित पढ़ा लिया कौन कौन सी थी एक थी CGS C इसको इस पकार से लिखते थे CGS दूसरी FPS थी FOOT P Pounder Pound और S Second इसी प्रकार तीसरी प्रणाली जो प्रचलित थी वो थी MKS की मीटर किलोग्राम सेकेंड ये तीन प्रणालिया पूर में प्रचलित थी परंद वर्ष 1971 में वैग्यानिकों की एक अंतर राष्टी गोष्ठी आयोजीत की गई और उसमें मूल मात्रकों मूल राशियों और मूल मात्रकों पर पुना विचार किया गया और ये पाया गया कि ये मूल राशियां जो है राशियां ये तीन के अस्थान पर साथ हो गई मूल मात्रक पहली लंबाई ये हम देखी चुके हैं मीटर में दूसरी भार किलोग्राम में तीसरी समय सेकेंड्स में चौथी तापमान ये कैल्विन में प्रकाश तीब्रता प्रकाश तीब्रता ये कैंडिला में चठा धारा या विर्दू धारा इसको कह सकते हैं ये एंपियर में और सात्वी प्रकाश प्रकाश तीब्रता की मात्रा ये हम मोल में निकालते हैं यानि अब हमारी तीन के स्थान पर मूल राशिया शाथ हो गई लमबाई इसका मूल मातरग मीटर हुआ भार इसका मूल मातरग किलोग्राम हुआ समय मूल मातर सेकेंड तापमान ये नई राशियां है तापमान इसको कैल्विन में नापेंगे और प्रकाश तीबरता इसको कैंडिला में लिखेंगे धारा एंपियर में इसका मापन करेंगे और पदार्थ की मातरा जो है इसको मूल में लिखेंगे एक चीज और बताना चाहेंगे कि इसके साथ दो संपूरक मूल राशियां भी हैं और वो कौन सी हैं दो संपूरक मूल राशियां भी हैं वो हैं इसको हम कौन कह सकते हैं जो समतल पर बनता है जैसे हमने ये कागस पर एक कौन बना दिया ये कौन इसको हम रेडियन में ना पेंगे इसका मात्रक जो है रेडियन होगा और एक ठोस कौन या घन कौन कहेंगे इसका मापन हम इस्टे रेडियन में करेंगे जैसे हमारे पास ये पॉइंटर है और इसके नोक का अगर हम कौन निकालना चाहें ठोस कौन या घन कौन तो वो हम इस्टे रेडियन में ना पेंगे और जो समतल पर कौन है उसे रेडियन में ना पेंगे आज हमने मूल राशियों और मूल मात्रकों पर चर्चा की और हम जानने में ये भी उस्टुक होंगे कि जैसे ही ये हमारा एक पैमाना है और ये पैमाने में छोटी छोटे निशान भी बने हुए हैं तो ये किस आधार पर बनाए गए हैं और कोई हमारा इसका मात्रक होगा जो एक मानक मात्रक होगा अगली कारत्रम में इन सब विश्यों पर तथा अन्य विश्यों पर भी चर्चा करेंगे जिसमें हम और आपको मापन के बारे में जानकाजिए